फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे YouTube channel easy clear exam में स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी देने वाला हूं कि भारत के संविधान के द्वारा भारत के राष्ट्रपति को कौन-कौन सी क्षमादान शक्तियां दी गई हैं, यानी कि भारत का राष्ट्रपति कौन-कौन सी सज़ा को माफ़ कर सकता है और राष्ट्रपति से क्षमादान याचिका के लिए कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती है। दोस्तों, राष्ट्रपति किस प्रक्रिया के तहत किस किस व्यक्ति को सज़ा माफ़ कर सकता है और कौन-कौन सी सज़ा को राष्ट्रपति माफ़ कर सकता है, इस वीडियो में हम दोस्तों जानेंगे। दोस्तों, राष्ट्रपति की जो pardoning power of president of India है, उनसे संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी हम इसमें लेने वाले हैं दोस्तों। और राष्ट्रपति की क्षमादान की जो शक्ति है दोस्तों, राष्ट्रपति की जो क्षमादान शक्तियां हैं वह एक क्या है, संवैधानिक शक्तियां हैं दोस्तों। क्यों? क्योंकि इनका स्पष्ट उल्लेख है, राष्ट्रपति की क्षमादान शक्तियों का स्पष्ट उल्लेख भारत के संविधान में है दोस्तों। और राष्ट्रपति की जो क्षमादान यानी सजा माफ करने की शक्ति है वह न्यायपालिका से स्वतंत्र है दोस्तों, क्योंकि यह एक न्यायिक प्रक्रिया नहीं है, यह एक कार्यकारी प्रक्रिया है, तो यह न्यायपालिका से पूर्ण रूप से स्वतंत्र है। दोस्तों, अनुच्छेद 161 में राज्यपाल की क्षमादान शक्तियों का भी उल्लेख है, यानी कि भारत में दो व्यक्तियों को सजा को माफ करने की शक्ति का उल्लेख किया गया है, किसमें, भारत के संविधान में, जैसे कि अनुच्छेद 161 में राज्यपाल। अगला दोस्तों, संविधान के अनुच्छेद 72 में, संविधान के अनुच्छेद 72 में राष्ट्रपति की पांच क्षमादान शक्तियों का उल्लेख है। कितनी? पांच क्षमादान शक्तियों, यानी पांच प्रकार की सजाओं को राष्ट्रपति माफ कर सकता है। आगे जानेंगे दोस्तों कौन-कौन सी वह सजाएं हैं जिनमें राष्ट्रपति उनको माफ कर सकता है। दोस्तों दोस्तों राष्ट्रपति की जो क्षमादान शक्ति है उनमें से जो पहली है वह है लघुकरण। लघुकरण का मतलब यह होता है दोस्तों, इस शब्द का अर्थ यह होता है कि इसमें क्या होता है, सजा की प्रकृति को बदल दिया जाता है। जैसे कि किसी भी व्यक्ति को, जैसे किसी भी व्यक्ति को मृत्युदंड मिला है, उसको मृत्युदंड को राष्ट्रपति कठोर कारावास में बदल सकता है। यानी कि किसी भी व्यक्ति को यदि न्यायालय ने मृत्युदंड की सजा सुनाई है तो राष्ट्रपति उस मृत्युदंड को किसमें, कठोर कारावास में बदल देता है। यानी कि जो लघुकरण है, कम्यूटेशन है, उसका अर्थ यह होता है कि सजा की प्रकृति को बदल देना, और इसमें मृत्युदंड की जो सजा है उसको किसमें, कठोर कारावास में बदल दिया गया। दूसरा जो शक्ति है दोस्तों वह है परिहार यानी रिमिशन।
इसमें क्या होता है दोस्तों, इसमें सजा की अवधि को बदल दिया जाता है। सदा सजा की जो अवधि होती है उसको बदल दिया जाता है, लेकिन सजा की जो प्रकृति रही है उसको नहीं बदला जाएगा। इसका मतलब है रिमिशन। जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति को दो वर्ष का कठोर कारावास का सजा न्यायालय ने दिया है तो उसको एक वर्ष के कठोर कारावास में बदल दिया जाएगा, यानी कि उसकी समय समय की जो अवधि है, सजा की अवधि है, उसको कम किया गया, लेकिन सजा की प्रकृति यानी दंड की प्रकृति को कम नहीं किया गया। तीसरा है दोस्तों प्राविलंबन यानी कि रेप्रिव। यह किसी दंड को कुछ समय के लिए टालने की प्रक्रिया है। जैसे मान लीजिए किसी व्यक्ति को फांसी की सज़ा दी गई है तो राष्ट्रपति उस फांसी की सज़ा को कुछ समय के लिए टाल सकता है। दोस्तों इसमें क्या होता है कि समय को आगे बढ़ाया जाता है, यानी कि उस व्यक्ति को उस समय फांसी या उस समय उसको वह दंड नहीं दिया जाएगा। दोस्तों अगला जो है दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है विराम। विराम यानी रेस्पिट। इस क्षमादान शक्ति का प्रयोग राष्ट्रपति कुछ विशेष परिस्थितियों में करता है। जैसे मान लो किसी महिला को कोई भी सजा मिली है लेकिन उस समय वह गर्भावस्था में है दोस्तों, गर्भावस्था में है, तो इसमें क्या होता है कि जैसे कोई मानसिक स्थिति उसकी खराब है तो इसको देखते हुए अपराधी की सजा की मात्रा या डिग्री को कम कर देता है कौन? राष्ट्रपति। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण शक्ति है राष्ट्रपति की दोस्तों। पांचवी है क्षमा। इसका अर्थ यह होता है कि सजा से पूरी तरह से मुक्त कर देना, यानी कि मुक्त होने देना। यानी कि मान लीजिए किसी भी व्यक्ति को किसी भी प्रकार की सजा न्यायालय के द्वारा दी गई है तो राष्ट्रपति उस सजा को पूरी तरीके से माफ़ कर सकता है। और जब सजा किसी व्यक्ति की माफ़ की जाती है तो अपराधी एक सामान्य नागरिक की तरह हो जाता है, यानी कि अब उसके पास कोई भी न्यायालय की तरफ से सजा नहीं है, उसको कोई भी दंड नहीं है। दोस्तों जैसे ही राष्ट्रपति क्षमा करता है उसको, यानी कि तो उसके पश्चात वह अपराधी नहीं होगा। दोस्तों आगे जानेंगे दोस्तों इससे संबंधित और भी महत्वपूर्ण तथ्यों को दोस्तों, जैसे कि राष्ट्रपति सरकार से स्वतंत्र होकर अपनी क्षमादान शक्ति का प्रयोग नहीं कर सकता है। दोस्तों भारत के संविधान में स्पष्ट उल्लेख है कि भारत का जो राष्ट्रपति होगा वह मंत्रिपरिषद की सलाह के अनुसार काम करेगा। तो जब राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह के अनुसार काम करेगा तो उसकी जो क्षमादान शक्ति है वह भी स्वतंत्र नहीं है। यानी कि उच्चतम न्यायालय ने भी फैसला सुनाया था कि राष्ट्रपति की जो दया याचिका पर फैसला है उसको करते समय मंत्रिपरिषद की सलाह पर कार्य करना होगा। यानी कि भारत के सर्वोच्च न्यायालय उच्चतम न्यायालय ने यह निर्णय दिया था कि राष्ट्रपति भारत सरकार की मंत्रिपरिषद के अनुसार ही क्षमादान याचिका पर कार्य करेगा। 1980 में मारूराम बनाम भारत संघ और उन्नीस सौ चौरानवे में धनंजय चटर्जी बनाम पश्चिम बंगाल राज्य में भी ऐसा ही निर्णय सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा दिया गया था। दोस्तों आगे जानेंगे हम दोस्तों राष्ट्रपति की क्षमा करने की प्रक्रिया क्या होती है। तो दोस्तों यह प्रक्रिया भारतीय संविधान के अनुच्छेद 72 के तहत राष्ट्रपति के पास दया याचिका दायर करने से शुरू होती है। यानी कि किसी भी व्यक्ति को जब दंड मिलता है तो वह इन पांचों शक्तियों में से यदि राष्ट्रपति के पास कोई भी याचिका लेके जाता है तो यही प्रक्रिया होती है कि वह अनुच्छेद 72 के अंतर्गत क्षमा याचना करता है। इसके बाद याचिका पर क्या होता है दोस्तों, याचिका पर विचार करने के लिए यह गृह मंत्रालय को भेजी जाती है। जब ये राष्ट्रपति के पश्चात पास पहुंचती है तो राष्ट्रपति इसको किसके पास पहुंचाता है, गृह मंत्रालय के पास दोस्तों, क्योंकि इसके पहले ही हमने जाना था कि राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद के सलाह अनुसार ही कार्य करता है दोस्तों। जिसके बाद संबंधित राज्य सरकार से भी सलाह ली जा सकती है, ले सकता है गृह मंत्रालय और नहीं भी ले सकता है। गृह मंत्री की सिफारिश पर परामर्श के बाद याचिका राष्ट्रपति को वापस भेजी जाती है। दोस्तों इसके पश्चात राष्ट्रपति के पास एक पावर और है। एक पावर कौन सी है दोस्तों? राष्ट्रपति की पुनर्विचार शक्ति। भारत के संविधान में दोस्तों अनुच्छेद 74 के अनुसार राष्ट्रपति मंत्रिपरिषद की सलाह अनुसार कार्य करने के लिए बाध्य है, लेकिन राष्ट्रपति अनुच्छेद चौहत्तर एक के अनुसार राष्ट्रपति पुनर्विचार की शक्ति भी दी गई है उसको, यानी कि वह राष्ट्रपति किसी भी याचिका को पुनर्विचार के लिए लौटा सकता है। लेकिन यहाँ पर एक मुख्य तथ्य यह है कि जब राष्ट्रपति के पास मंत्रिपरिषद उसी याचिका को बिना परिवर्तन या परिवर्तन के साथ भेजता है तो राष्ट्रपति को उसे स्वीकार करने के अलावा कोई विकल्प नहीं होता है। तो यानी कि आप समझ लीजिए राष्ट्रपति को पांच क्षमादान शक्तियां दी गई हैं, लेकिन भारत के संविधान ने ही यह संवैधानिक प्रावधान भी किया, लेकिन संपूर्ण शक्ति भारत के सरकार के मंत्रिपरिषद को दे दी, क्योंकि मंत्रिपरिषद की सलाह के अनुसार ही राष्ट्रपति कार्य करता है। दोस्तों आगे जानेंगे कि राष्ट्रपति और राज्यपाल की जो क्षमादान शक्तियां हैं दोस्तों, इनमें अंतर क्या है। दोस्तों अनुच्छेद 72 के अंतर्गत क्षमादान शक्ति का दायरा अनुच्छेद 161 के तहत राज्यपाल की क्षमादान शक्ति से अधिक है। दोस्तों कैसे कैसे कि कोर्ट मार्शल के दौरान जब किसी व्यक्ति को राष्ट्र सजा मिलती है तो राष्ट्रपति की क्षमादान देने की शक्तियां उन मामलों तक विस्तारित हो जाती हैं।
जहां सजा कोर्ट मार्शल यानी सैन्य अदालत के द्वारा भी दी गई। लेकिन एक सौ अनुच्छेद 161 में राज्यपाल को ऐसी कोई शक्ति प्रदान नहीं की गई, यानी कि कोर्ट मार्शल की सजा को राज्यपाल माफ नहीं कर सकता है, केवल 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 कौन कर सकता है? राष्ट्रपति। या दूसरा है मौत की सजा यानी डेथ पेनाल्टी। राष्ट्रपति उन सभी मामलों में क्षमादान दे सकता है जहां दी गई सजा मौत की सजा भी हो, लेकिन राज्यपाल को मृत्युदंड को क्षमा देने की, क्षमादान करने की शक्ति नहीं दी गई है। तो इस तरह से राष्ट्रपति के पास जो क्षमादान शक्तियां हैं वह राज्यपाल से कहीं अधिक हैं। दोस्तों, इन दो प्रकार की सजाओं को माफ़ केवल राष्ट्रपति कर सकता है, ना कि भारत के किसी राज्य का राज्यपाल। दोस्तों।